Hello everyone, welcome to the MCQ Factory. तो आज मैं लेकर आ गई हूँ EDUTERIA का सेट 12। सेट 1 से लेकर सेट 11 तक हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। साथ ही साथ इन सारे CURRENT AFFAIRS के जो वीडियोज़ है उसका पीडीएफ आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगा। MCQ Factory नाम है उसका, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जाइए देखिए वो सारे वीडियोस। साथ ही साथ इसके पीडीएफ्स को एक्सेस करिए और प्रैक्टिस करिए उसकी अच्छे से। और नेक्स्ट अभी 4 सेट और बचे हुए हैं, उसको मैं अपलोड कर दूंगी, तो जनवरी से लेकर जुलाई तक के सारे CURRENT AFFAIRS complete हो जाएंगे। फिर अगस्त और सितंबर के CURRENT AFFAIRS मैं अभी 2-3 दिन में अपलोड कर दूंगी, तो सितंबर तक सारे CURRENT AFFAIRS, मतलब जो करंट डेट 15-16 सितंबर तक के मैं सारे क्वेश्चंस कवर करवा दूंगी थ्रू एमसीक्यूज़। ओके, तो जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और प्लीज़ प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए ताकि उनको भी इस वीडियो, वीडियो का बेनिफिट मिले। तो क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। Namaste Yoga app was launched by which of the following ministry? तो किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया था नमस्ते योगा ऐप? तो ये लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा। मिनिस्टर ऑफ आयुष कौन है? यूनियन मिनिस्टर हमारे, तो सर्बानंद सोनोवाल, जो पहले असम के सीएम थे, लेकिन अब कौन है असम के सीएम? तो हिमंत बिस्वा शर्मा हैं। साथ ही साथ आयुष के minister of state of independent charge हैं श्रीपद यसो नायक। ओके, ये दोनों याद रखना है आपको। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा आपका। Which state got the top position in the ranking of Anemia Mukt Bharat Index 2020-21? ये क्वेश्चन मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ किसी सेट में, तो दोबारा से यहाँ रिपीट हुआ है तो मैं फिर अच्छे से इसको बता दूंगी। तो फर्स्ट रैंक मिली है बी मध्य प्रदेश को, टॉपर रहा है अनेमिया मुक्त भारत रैंकिंग में मध्य प्रदेश। इसका स्कोर था 64.1, स्कोर भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। सेकेंड रैंक जो थी आपकी उड़ीसा की थी, first was MP, second was Orissa और third was Himachal Pradesh. Okay, Himachal Pradesh इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि लास्ट टाइम ये बहुत ही, अ, इसका रैंक 18 था शायद, लेकिन इस बार उस, इसका रैंक थर्ड पे पहुंच गया है। ठीक है, साथ ही साथ ये भी जान लेते हैं कि अनेमिया क्या है। अ, इससे पहले ये जान लेते हैं कि अनेमिया मुक्त भारत इंडेक्स की शुरुआत कब हुई थी। तो इसको शुरुआत, शुरू किया गया था 2018 में। और अनेमिया क्या है? तो अनेमिया वो, अ, डेफिशिएंसी है जब, अ, बॉडी में आरबीसी जो ऑक्सीजन लेकर जाते हैं हमारे बॉडी ऑर्गन्स में रेड ब्लड सेल्स, उसकी कमी हो जाती है। किस वजह से? इसका मेन कॉज आरबीसी की डेफिशिएंसी का है, आयरन डेफिशिएंसी। जब बॉडी में आयरन कम होता है तो आरबीसी बनना कम हो जाते हैं, और क्योंकि जब ओ टू का फ्लो बॉडी में रिड्यूस हो जाता है तो बहुत सारे ऑर्गन्स को नुकसान पहुंचता है। आयरन डेफिशिएंसी के अलावा अगर आपकी बॉडी में फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है, विटामिन, विटामिन ए की डेफिशिएंसी है, विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, तो भी आपको अनीमिया हो सकता है। और इंडिया में अनीमिया जो है सीरियस पब्लिक हेल्थ कंसर्न है, क्योंकि fifty, fifty percent people, women जो है इंडिया में वो अनीमिया से पीड़ित हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। Which, with which country India recently conducted the exercise CORPAT? किसके साथ कंडक्ट किया इंडिया ने? तो ये कंडक्ट किया सी थाईलैंड के साथ। और कॉर्पैट का फुल फॉर्म क्या है? Coordinated patrol between India and Thailand. ठीक है, ये एक नेवल एक्सरसाइज है। Question number fourth, which country has recently announced the launch of world's first wooden satellite? ये मैं अप-, दो तीन सेट में ये क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है, तो सीधा मैं इसका आंसर बता दूंगी। इसका करेक्ट आंसर है सी न्यूजीलैंड। और 2023 में इसका एम है इस वुडन सैटेलाइट को स्पेस में छोड़ देने का। और इसका मेन पर्पस ये है क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पेस में जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल सैटेलाइट्स घूम रही है, उसकी डेब्रीज घूम रही हैं, तो इसीलिए वुडन सैटेलाइट को भेजा गया कि अपने आप से ये डिग्रेड हो जाए। Question number fifth, which city has been ranked first in the recently released global liveability index 2021? तो ये कौन सी सिटी रही है? ऑकलैंड। ऑकलैंड कहाँ पर है? न्यूजीलैंड में। ठीक है, सेकंड रैंक जो मिली है वो मिली है ओसाका को। ओसाका कहाँ है? जापान में। और ये ग्लोबल लिविएबिलिटी इंडेक्स कौन रिलीज करता है? तो ये London based economic intelligence unit, economic intelligence unit E I O, E I U इसको रिलीज करता है। और लीस्ट लिविएबल सिटी कौन सी है पूरे वर्ल्ड में? तो वो है डेमेस्कस। और डेमेस्कस किसकी कैपिटल है? तो सीरिया की कैपिटल है ये। ठीक है, 2019 तक इस इसका जो टॉपर रहा था ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना इसकी टॉपर थी मोस्ट लिविएबल सिटी के रूप में। और इंडिया में जो है मोस्ट लिविएबल सिटी है बेंगलुरु। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। Who has been elected as the first female president of football association recently? तो वो कौन रही? तो वो रही डेबी हेविट और इनकी नेशनैलिटी है ब्रिटिश। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Which state government has recently announced to give GI tag to Velachery clay toys? तो वेलाचेरी क्ले टॉयज को जीआई टैग दिया गया है। किसने ये अनाउंसमेंट की है, किस स्टेट ने? तो वो की है तमिलनाडु ने।
तमिलनाडु के मदुरई शहर में ये विलाचेरी क्ले टॉयज बनते हैं, जो एक अलग तरीके की मिट्टी होती है, उसी मिट्टी को कलेक्ट किया जाता है और उसी से ये छोटे छोटे कलरफुल टॉयज बनाए जाते हैं। Question number eight, who is appointed as the head coach of women's cricket team by the BCCI? ये भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर है B Ramesh Pawar. Ninth, which country recently organise the third Arctic science ministerial meeting? अगर पूछा जाए कि आर्कटिक साइंस मिनिस्टीरियल मीटिंग जो हुई उस वो उसका आ, मतलब कौन सा सेशन ऑर्गेनाइज किया गया, तो थर्ड सेशन, ये क्वेश्चन आपका तैयार हो गया। दूसरा, किस कंट्री ने इसको ऑर्गेनाइज किया, तो इसको ऑर्गेनाइज किया both A and B, Iceland ने भी और जापान ने भी, दोनों ने मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया था। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। Which country's Sinopharm COVID vaccine has been approved by the World Health Organization for use in emergencies? तो ये और कोई नहीं, चाइना की वैक्सीन है सिनोफार्म कोविड वैक्सीन। और बहुत ज़्यादा जब डेथ्स हो रही थी और बहुत ही आ, मौतें हो रही थी, तो उस वजह से इमरजेंसी के रूप में इसको एज अ वैक्सीन को यूज़ करने का डिसीजन लिया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। Question number eleventh, who is the author of the recently published book Life in the Clock Tower Valley? इसका करेक्ट आंसर है सी, शाकूर राथेर। ये शाकूर राथेर कौन है? ये पीटीआई के वर्कर हैं, ठीक है, Press Trust of India PTI का फुल फॉर्म है। और ये इनकी पहली बुक है क्लॉक टावर वैली, और ये जो है ये बुक बताती है कश्मीर का जो प्रिस्टाइन पास्ट था, जो खूबसूरत पास्ट था कश्मीर का, वो इस बुक में डिस्कस किया गया है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे देख आते हैं। According to the migration and development brief report released by the World Bank, which country is the largest remittance recipient in the year 2020? Question number 12 को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, स्पेशली अगर आप बीपीएससी स्टूडेंट हो तो मार्क कर ही लीजिए, क्योंकि sixty fifth BPSC, sixty six BPSC में ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और बाकी एग्जाम के भी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो कौन सी कंट्री लार्जेस्ट रेमिटेंस रेसिपेंट बनी? तो वो बनी ए इंडिया। अब रेमिटेंस का क्या मतलब है? अगर किसी दूसरी कंट्री से इंडिया को पैसा भेजा जाता है, मतलब उनके लोग रह रहे होते हैं वहाँ, जॉब कर रहे होते हैं और वो पैसा भेजते हैं इंडिया को, तो उसी को रेमिटेंस बोला जाता है। तो टॉप पर यह है इंडिया, ठीक है। इंडिया ने 83 बिलियन का रेमिटेंस रिसीव किया है 2020 में, सिर्फ 0.2% लेस है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, 2019 के कंपैरिजन में। क्यों? क्योंकि 17% जो ड्रॉप हुआ है रेमिटेंस का वो है यूनाइटेड अरब एमिरेट से। तो फर्स्ट में रेमिटेंस रिसिपेंट है इंडिया और सेकंड रैंक है इसका चाइना, चाइना का, ठीक है। चाइना को मिला है कितना? 59.5 बिलियन। ये सारी चीज़ें याद रख लेते हैं। ये क्या है? इनफ्लो, जो कंट्री में पैसा आया। अब बात करते हैं आउटफ्लो की, कि किस कंट्री से कितना ज़्यादा रेमिटेंस आउटफ्लो हुआ, मतलब दूसरे माइग्रेंट्स उस कंट्री में रहते हैं लेकिन पैसा अपनी कंट्री को भेजते हैं। तो आउटफ्लो में फर्स्ट है यूएस से, दूसरा है यूएई और तीसरा है सऊदी अरेबिया। इन तीनों कंट्रीज से रेमिटेंस जाते हैं दूसरे कंट्रीज की तरफ, ठीक है। और एक क्वेश्चन इससे अपने आप बनेगा कि migration and development brief report, who releases this report? World Bank. एक क्वेश्चन अब ये भी लिख लीजिए कि वर्ल्ड बैंक और कौन-कौन से रिपोर्ट्स पब्लिश करता है। Ease of doing, ease of doing business का रिपोर्ट भी वर्ल्ड बैंक तैयार करता है। ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स भी वर्ल्ड बैंक तैयार करता है। साथ ही साथ वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडेक्स भी वर्ल्ड बैंक तैयार करता है। तो इससे हमें चार इसके पता चल गया कौन-कौन से रिपोर्ट्स पब्लिश करता है ये। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। Which union territory recently became the second union territory to achieve the target of 100% tap water connection in rural areas under Jal Jeevan Mission? कल ही मैंने बताया था जल जीवन मिशन के बारे में कि इसका मेन एम यही है कि जितने भी रूरल एरियाज हैं वहाँ पर टैप वाटर पहुँचाया जाए, हंड्रेड परसेंट कनेक्शन दे दिया जाए, ठीक है। अब यहाँ पूछा जा रहा है कौन सा सेकेंड यूनियन टेरिटरी बना है। एक्चुअली जैसे ये वैसे जो रैंक आया है यहाँ पे, इसका करेक्ट आंसर है सी पुडुचेरी, लेकिन पुडुचेरी हो गया फोर्थ नंबर पे। क्यों? फर्स्ट रैंक जो मिला, सबसे पहला स्टेट चाहे यूनियन टेरिटरी जो बना जिसने hundred percent tap water connection का टारगेट अचीव किया वो था गोवा 2020 में, ठीक है। लेकिन ये क्या था, एक स्टेट था। सेकंड नंबर पे हमारा आया, सेकंड नंबर पे आया तेलंगाना, ये भी एक स्टेट था। थर्ड नंबर पे है अंडमान एंड निकोबार, वो ये पहला union territory Andaman and Nicobar बना। अब एग्जाम में अगर इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फर्स्ट कौन सा स्टेट या यूनियन टेरिटरी बना जिसने, जिसने जल जीवन मिशन के under hundred percent tap water connection achieve किया, तो गोवा। लेकिन अगर फर्स्ट यूनियन टेरिटरी पूछा जाए तो it is Andaman and Nicobar. Second union territory पूछा जाए तो वो हो गया पुडुचेरी, ठीक है। पुडुचेरी में चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यनम, माहे, कराईकाल और पुडुचेरी खुद। और पुडुचेरी किस कंट्री की कॉलोनी रह चुकी है, तो ये रह चुकी है फ्रांस की। गोवा किसकी कॉलोनी रह चुकी थी, तो पोर्चुगीज की रह चुकी थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं, who among the following has been given the title of Miss Universe 2020? तो किसे ये टाइटल मिला, तो ये टाइटल मिला बी एंड्रिया मेजा को। कहाँ की रहने वाली है एंड्रिया मेजा? ये है मेक्सिको की। और थर्ड रैंक जो मिली वो मिली इनको ए एडेलाइन कैस्टेलिनो, और इनका ओरिजिन क्या है, ये इंडियन ओरिजिन की विमेन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लो। Which of the following Indian economist has been honored with Spain's highest honor, Princess of Asturias Award? यहाँ इकोनॉमिस्ट के बारे में पूछा जा रहा है, ये सारे इकोनॉमिस्ट ही हैं, लेकिन बहुत पॉपुलर इकोनॉमिस्ट हमारे इंडिया के रहे हैं सी अमार्त्य सेन, तो ये प्राइज भी उनको मिला है। और अमार्त्य सेन से भी बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आ रहे हैं, तो इस क्वेश्चन को मार्क करके रखिए, important. Question number sixteen, which of the following state government has announced the launch of smart kitchen scheme? तो ये इस तरीके के मैंने पहले भी बोला था कि इस तरीके के जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं, चाहे बहुत ही मतलब out of the world projects होते हैं, वो आ, कौन सी कौन सा स्टेट बनाता है? तो वो बनाता है सी केरला। अब इस स्मार्ट किचन स्कीम ये है क्या? तो इस स्कीम के अंडर उन विमेन को लोन प्रोवाइड किया जाएगा जो हाउस होल्ड गैजेट्स और इक्विपमेंट्स खरीदना चाहती हैं अपने किचन के लिए। जैसे माइक्रोवेव चाहिए, डिश वॉशर चाहिए उन्हें, तो उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा इस स्कीम के अंडर। और सीएम कौन है केरला के? तो पिनराई विजयन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपको बताना है कि गवर्नर कौन है केरला के? Seventeen question, which of the following Indian has been honoured with the International Business Book of the Year Award 2021? तो ये किसको मिला? तो ये मिला नितिन राकेश को। साथ ही साथ याद रखिए एक और इंसान को मिला, वो थे जेरी विंड। ठीक है, अगर पूछा जाएगा कि Business Book of the Year Award 2021 किस बुक के लिए मिला, तो वो मिला Transformation in the Time of Crisis. Transformation in the Time of Crisis इस बुक के लिए मिला। तो ये याद रख लीजिए, Nitin Rakesh, Jerry Wind, Transformation in the Time of Crisis इस बुक को मिला ये Business Book of the Year Award 2021। Question number 18, which team won the title of La Liga Football Cup 2021? तो किस टीम ने ये जीता? तो ये जीता एटलेटिको मैड्रिड ने। Nineteen question, which country named the cyclone Yaas that hit the Bay of Bengal recently? ये सारे क्वेश्चन कौन से साइक्लोन का नामकरण किस कंट्री ने किया, बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ यास को यासा साइक्लोन से कंफ्यूज नहीं करना है, क्योंकि मैंने एक सेट में यासा साइक्लोन को भी डिस्कस किया है और ये साइक्लोन साउथ पैसिफिक ओशन में आया था, बट यास साइक्लोन जो है आपके South Indian Ocean, sorry North Indian Ocean region में आया था। इसका नामकरण किसने किया था? ओमान ने किया था। ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट। ठीक है, तो जो यास साइक्लोन था ये वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म इसका नाम दिया गया था। इसने वेस्ट बंगाल का कोस्ट और उड़ीसा के कोस्ट और साथ ही साथ दूसरी कंट्री बांग्लादेश को भी बहुत ही बुरी तरीके से इफेक्ट किया था। Question number twenty, Bannerghatta National Park which was in news recently is in which state? तो बानेरघाटा नेशनल पार्क है डी कर्नाटका में। लेकिन क्यों ये न्यूज़ में था? क्योंकि यहाँ पर ना एक सफारी प्लान, सफारी राइड को प्लान किया जा रहा था कि मतलब नाइट सफारी या फिर कुछ ऐसा ही प्लान करेंगे, लेकिन फिर क्या हुआ कि इसको शेल्व कर दिया गया, इसको बंद कर दिया गया कि नहीं अब नहीं किया जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे आते हैं, which first municipal corporation of India issued first municipal green bond? तो ये इशू किया डी गाजियाबाद के म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने, गाजियाबाद नगर निगम ने इसको इशू किया और ये म्यूनिसिपल ग्रीन बॉन्ड जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट किया गया है। अब गाज़ियाबाद के बारे में अगर आपको याद होगा तो most polluted city of the world में गाज़ियाबाद का भी नाम आता है। किस नंबर पे है ये? तो ये आपको बताना है मुझे। और साथ ही साथ ये बताना है कि most polluted capital city of the world कौन है। ठीक है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे आते हैं। Where was India's first floating LNG storage and regasification unit commissioned? तो ये कमीशन हुई है सी, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में कहाँ? तो जयगढ़ टर्मिनल महाराष्ट्र के किस डिस्ट्रिक्ट में? तो रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, आपको पता है महाराष्ट्र में कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? थर्टी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स हैं। आज ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट किस स्टेट में है। तो यूपी में है सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट और इसी के साथ यूपी फर्स्ट पे है। सेकंड हो गया एमपी जिसमें है फिफ्टी टू डिस्ट्रिक्ट्स। ठीक है, question number twenty three, which one is not correctly match with respect to recent appointment? तो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? तो वो है D, Vjosa Osmani, prime minister of Kosovo. वैसे कोसोवो के प्राइम मिनिस्टर हैं एबिन कुर्टी, एबिन कुर्टी। ठीक है, कोसोवो किस कन, आ, किस कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है? तो ये यूरोप के कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है। और इसकी कैपिटल क्या है? प्रिस्टीना। कोसोवो की कैपिटल है प्रिस्टीना। साथ ही साथ खास बात इसकी क्या है कि ये अल्बेनियन लैंग्वेज बोलने वाली सबसे आ, मतलब सबसे ज़्यादा अल्बेनियन लैंग्वेज इसी कंट्री में बोली जाती है। बाकी ये इससे आपको क्या क्या याद रखना है? वियतनाम के प्रेसिडेंट आपको याद हो जाएगा, नाइजर के, नाइजीरिया के, ये सारे प्रेसिडेंट तीनों आपको याद हो जाने चाहिए। ठीक है, ये तीनों, ये चारों प्रेसिडेंट आपको याद हो जाने चाहिए। Question number twenty four, the E two zero two five initiative launch by W H O is related to, तो किससे रिलेटेड है ये? ई का मतलब इरेडिकेशन 2025 रिलेटेड है ये मलेरिया से। इसका मेन इंटेंशन क्या है डब्ल्यू एच ओ का कि 2025 तक 25 कंट्रीज से मलेरिया को इरेडिकेट कर दिया जाए। ठीक है, question number twenty five, who among the following was honoured with fifty first Dada Saheb Phalke award? अब आपको अगर पूछ लिया जाएगा एग्जाम में कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड का ये कौन सा, किस नंबर का अवार्ड था, तो फिफ्टी फर्स्ट। ठीक है, इससे पहले पचास अवार्ड दिए जा चुके हैं, तो फिफ्टी फर्स्ट अवार्ड था। किसे मिला ये अवार्ड? तो ये मिला बी रजनीकांत को। पहला दादा साहेब फाल्के अवार्ड कब स्टार्ट किया गया? तो ये 1969 में स्टार्ट किया गया। और इसकी फर्स्ट रेसिपेंट कौन थी? तो ये थी देविका रानी।
ठीक है, अब ये दादा साहेब फाल्के अवार्ड है क्या? तो ये highest award, highest award in the field of cinema, मतलब हमारे इंडियन सिनेमा के फील्ड में सबसे बड़ा अवार्ड है दादा साहेब फाल्के अवार्ड। अब इसमें क्या-क्या अवार्ड में आपको मिलता है? तो गोल्डन लोटस आपको मिलता है और 10 लाख का कैश प्राइज मिलता है। Question number 26, in which country no ban act bill was passed recently? तो ये, अ, बिल पास हुआ है सी अमेरिका में। बीपीएससी वाले बच्चे और दूसरे दूसरे एग्जाम्स के बच्चे भी इसको याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अमेरिका से रिलेटेड क्वेश्चन हर एग्जाम में ही पूछा जा रहा है आजकल। तो यही, ये अमेरिका का ही बिल था। तो, अ, क्या किसी बिल को रेस-, अ, मतलब, अ, वापस कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बिल पास किया था मुस्लिम बैन, जितने भी मुस्लिम कंट्री से लोग आ रहे हैं उनका, उनको बैन कर दिया गया, उनको ग्रीन कार्ड्स नहीं दिए गए, चाहे वीज़ाज नहीं प्रोवाइड किए गए। तो उस ही एक्ट को जो उन्होंने बनाया था डोनाल्ड ट्रंप ने, उसी को कैंसिल कर दिया गया। और साथ ही साथ, अ, इस बिल को बनाने का मेन इंटेंशन ये है कि कोई भी प्रेसिडेंट फ्यूचर में भी कभी भी इस तरीके का बैन नहीं लगा सके रिलीजन के बेस पे, ठीक है। ट्रैवल बैन को प्रिवेंट करने के लिए on the basis of religion ये नो बैन एक्ट पास किया गया यूएस पार्लियामेंट में। Twenty seventh, who has become the first batsman to hit 350 sixes in the IPL? तो ये कौन बने? तो ये बने none other than Chris Gayle. Question number 28, where was the Gram Ujala programme launched by the central government recently? ये भी मैंने अपने एक स्टेटमेंट, अ, पहले डिस्कस किया है। तो उसमें पूछा गया था किस सिटी में इसको स्टार्ट किया गया, यहाँ पूछा गया किस स्टेट में स्टार्ट किया गया, तो ये स्टार्ट किया गया उत्तर प्रदेश में, ठीक है, और उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसको स्टार्ट किया गया। अब ये ग्राम उजाला प्रोग्राम है क्या? तो ये एम करता है, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने स्टार्ट किया है और ये एम करता है कि हर, अ, जो रूरल एरिया है उसके लोगों को रु-, 10 रुपए में एलईडी बल्ब्स जो है प्रोवाइड किए जाएँगे, ताकि हर किसी के घर में ये, अ, कम, अ, जो, जो एनर्जी एफिशिएंट बल्ब्स हैं वो लगें येलो बल्ब के अलावा। और हमारे पावर मिनिस्टर कौन है अभी फिलहाल? तो वो है आर के सिंह, ठीक है। Question number 29, Which state government has recently launched Dekho Apna Rajya campaign? Actually it is not Dekho Apna Rajya campaign, it is Dekho Apna Pradesh campaign है, ठीक है, प्रदेश यहाँ पर आएगा। और ये किस, अ, स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है? तो ये स्टार्ट किया है अरुणाचल प्रदेश के स्टेट गवर्नमेंट ने। और ये, अ, अरुणाचल प्रदेश के सीएम कौन है? पेमा खांडू। एक, अ, प्रोजेक्ट इसी तरीके से कैंपेन लॉन्च किया गया था, अ, श्री नरे-, नरेंद्र मोदी के द्वारा, देखो अपना देश कैंपेन। तो उसी के तर्ज पे ये देखो अपना प्रदेश कैंपेन स्टार्ट किया गया है और ये एम करता है डोमेस्टिक टूरिज्म को प्रमोट करने में। मतलब अरुणाचल के ही बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने ही स्टेट का, क्योंकि एक बहुत बड़ा स्टेट है, इसमें यहाँ की जो डेंसिटी है पॉपुलेशन की बहुत कम है, कम पॉपुलेशन यहाँ पर रिसाइड करती है, तो लोगों ने अपने ही स्टेट को अच्छे से नहीं देखा है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से बहुत ज़्यादा हर सेक्टर में चोट पहुँची थी, टूरिज़्म सेक्टर में भी चोट पहुँची थी, तो उसी को ओवरकम करने के लिए इस कैंपेन को स्टार्ट किया गया। ठीक है, अब एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ याद रखने का तरीका कि जितने भी सेवन सिस्टर्स हैं उसको हम याद कैसे करेंगे। मैंने बॉक्स से एक ना मैप बनाकर इसको याद करने का तरीका देखा है, तो आपको भी बता देती हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग रख लेंगे अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, उसके नीचे रख लेंगे हम असम को, ठीक है, जैसे मैंने याद किया बता रही हूँ। फिर यहाँ पर एम, यहाँ पर टी ई मैं लिखती हूँ, साथ ही यहाँ एन लिखती हूँ, यहाँ एम लिखती हूँ, और एंड में यहाँ बच गया मिज़ो। तो मैंने इसको कैसे याद किया है, एपी तो सबसे ऊपर हो गया भाई फर्स्ट, और फिर यहाँ मैंने याद कर लिया है आमटे, आमटे, तो ये हमें याद हो जाएगा कि इस तरफ की सेवन कौन कौन से स्टेट्स हो जाएंगे, तो असम, मेघालय और त्रिपुरा। इस तरफ एन एम मैंने याद रखा है, एन एम आप भी याद रख लो कि असम के राइट में एन एम है, तो नागालैंड, मणिपुर, और सबसे नीचे है मिजोरम। अब किसको कौन सा टच करता है ये बाद की बात है, लेकिन इस तरीके से अगर आपको याद रहेगा, अगर आपको यही नहीं पता कि त्रिपुरा लेफ्ट में है या राइट में है तो कन्फ्यूजन होती है, तो ऐसे मैंने याद कर किया है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी इस तरीके से बॉक्स बना के याद कर सकते हैं। Question number thirty, ISRO launched Braz ISRO launch Brazil's Amazonia one and eighteen other satellites in February 2021 through which launch vehicle. ये भी एक मेरे सेट में डिस्कस हो चुका है। अगर कोई पूछेगा कि इसरो ने कौन सी सैटेलाइट को लॉन्च किया, तो अमेजोनिया वन को लॉन्च किया। वो अमेजोनिया वन किस कंट्री की सैटेलाइट थी, तो वो ब्राज़ील की सैटेलाइट थी। अब किस व्हीकल से इसको लॉन्च किया गया, तो वो लॉन्च किया गया C P S L V C five C fifty one, ठीक है, P S L V C fifty one. आप इसको कैसे याद रखिएगा, अमेजोनिया वन से यहाँ फिफ्टी वन का वन, ठीक है। पी एस एल वी की full form polar satellite launch vehicle, G S L V की full form geosynchronous satellite launch vehicle. अब पी एस एल वी क्या है और जी एस एल वी क्या है, ज़रा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। Question number thirty one, the first state in the country to present the gender and child budget recently is, तो ये कौन सी, कौन सा स्टेट बना, तो ये बना C Chhattisgarh. Question number thirty two, India's first amputee clinic was launched in which state और यूनियन टेरिटरी। अब ये कल ही के सेट में डिस्कस हो चुका है, तो ये एम्प्यूटी क्लिनिक जो है ये चंडीगढ़ में लॉन्च बना है, ठीक है। और क्योंकि ये दो सेट्स में डिस्कस हो गया है तो इसको मैं इंपॉर्टेंट आपको मार्क करवा देती हूँ। और ये कहाँ पर खुला है, तो चंडीगढ़ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉस्पिटल है पीजीआई, ठीक है, तो वहीं पर इसको स्टार्ट किया गया है। बहुत ही अच्छा हॉस्पिटल है, ट्रीटमेंट के लिए सारे अच्छे इक्विपमेंट्स यहाँ पर प्रोवाइडेड हैं और चंडीगढ़ को कॉस्मोपॉलिटन सिटी भी बोला जाता है और बहुत ही खूबसूरत शहर है। अगर आपको कभी मौका मिले तो ज़रूर विजिट करिए चंडीगढ़, बहुत अच्छी जगह है। Question number thirty three, which state government has announced to open the first human milk bank? किस स्टेट गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया? तो ऐसे जो कदम है उठाता है हमेशा केरला। केरला के एर्नाकुलम में इसको, एर्ना एर्नाकुलम में इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है। Question number thirty four, which became the first state in the country to implement e cabinet? कौन सा स्टेट बना? तो ये बना डी हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश ने ई कैबिनेट सिस्टम को स्टार्ट किया, ठीक है। अगर नॉर्थ ईस्ट का फर्स्ट स्टेट पूछा जाएगा जहां ई कैबिनेट स्टार्ट किया गया है तो वो है अरुणाचल प्रदेश, ओके। और ये फरवरी की न्यूज़ है। और ये क्या एम करता है ई कैबिनेट? तो ये जो पेपर का यूजेज है वो कम कर देता है, ठीक है। और smooth functioning of government digitally, digitally जैसे जैसे अब आप देख रहे हैं कि डिजिटल इंडिया कैंपेन के बाद से हर चीज़ डिजिटलाइज हो जा रही हो रही है, तो फिर प्रिमिटिव वे में किस क्यों हम पार्लियामेंट अपना चलाएं? तो यही सारे इन्वेंशंस अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट ने किया है। तो हिमाचल प्रदेश याद रखिएगा इंडिया का और नॉर्थ ईस्ट का Arunachal Pradesh. Question number thirty five, who was recently awarded the wild photographer of the year People's Choice Award? तो ये अवार्ड किसको मिला? तो ये मिला ए रॉबर्ट इरविन को, ठीक है। Thirty six, the proposal to convert which of the following city into science city was approved? अब बेंगलोर लेकर कंफ्यूज नहीं होइएगा, देहरादून को साइंस सिटी बनाने का प्रपोजल इंट्रोड्यूस हुआ है। Question number thirty seven, what is the estimated fiscal deficit of India for the financial year two thousand twenty one twenty two? तो एस्टिमेटेड फिस्कल डेफिसिट इंडिया का क्या है? ए सिक्स पॉइंट एट परसेंट। अब ये आपको याद नहीं रखना है, अगर आप स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इतना डेटा याद रखना ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, जैसे ये वीडियो देखिए फटाफट अपनी बुक खोल कर ये चीज़ देख लीजिए, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। Thirty eight, which state government recently launch two scheme named Pragyan Bharati and Bhasha Gaurav? तो ये किस स्टेट ने स्टार्ट किया? तो ये स्टार्ट किया असम ने। अब असम इन दोनों जो स्कीम्स लॉन्च की गई हैं इनका क्या इंटेंशन है? तो प्रज्ञान भारती एम करता है उन कॉलेज स्टूडेंट्स की तरफ जिनको ये फंड करेगा बुक्स, जितनी भी बुक्स है उसका खर्चा असम गवर्नमेंट उठाएगी under Pragyan Bharati scheme. Bhasha Gaurav scheme के अंतर्गत क्या करेगी ये कि फिनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी 21 साहित्य सभाज को। जितनी भी साहित्य सभा बनी हुई है असम में उनमें से 21 साहित्य सभा को फिनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये हो गया प्रज्ञान भारती और भाषा गौरव। कहाँ लॉन्च हुआ? असम में।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे। Which statement is true regarding corruption perception index 2020 release by Transparency International? अब करप्शन परसेप्शन इंडेक्स कौन रिलीज करता है? Transparency International. New Zealand and Denmark jointly got the first place in this. India rank in, uh, in this index is 86। दोनों स्टेटमेंट सही हैं। न्यूजीलैंड और डेनमार्क को फर्स्ट प्लेस मिला, इंडिया को एटी सिक्स रैंक मिला। लास्ट ईयर इंडिया का 80 रैंक था, 6 पॉइंट्स और स्लिप हो गया ये। अब ये जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है इसके अंदर 0 से लेके 100 के बीच में कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है। अगर किसी कंट्री का रैंक 100 है तो वो क्लीनेस्ट कंट्री है, ठीक है, करप्शन के मामले में, और 0 है तो वो सबसे करप्ट कंट्री है, ठीक है। और ये जो करप्शन का पैमाना है वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज में कैसा, कैसे करप्शन चलता है उस, उसको, अ, मेन अपना, अ, एम बना के रखा गया है। 180 कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व है, ठीक है। पब्लिक सेक्टर करप्शन इसका बेसिस है। मोस्ट करप्ट कंट्री जो है वो है सोमालिया, ठीक है, और साउथ सूडान, ये दोनों कंट्रीज अफ्रीका की हैं और 0 से 100 में ले, से लेकर इसका, अ, ये इंडेक्स चलता है। Question number 40, who became the first Indian women mountaineer to scale Mount Annapurna? कौन सी इंडियन बनी? तो ये बनी सी प्रियंका मोहिते, महाराष्ट्र की रहने वाली हैं। और अन्नपूर्णा माउंटेन जो है वर्ल्ड का 10th highest mountain है। कहाँ लोकेटेड है? नेपाल में लोकेटेड है, ठीक है। और, अ, सेवेंथ हाईएस्ट माउंटेन पीक इंडिया में कहाँ, अ, सॉरी वर्ल्ड की कौन सी है? तो वो है धौलागिरी। आपका काम ये है कि 1 से लेकर 10 तक जो भी हाईएस्ट माउंटेन पीक वर्ल्ड में है उसको आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है मुझे। 41, according to a recently released report which country is the home of largest variety of butterflies in the world? तो ये है कोलंबिया। कोलंबिया की कैपिटल है बोगोटा और 20% स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई यहाँ पर पाई जाती हैं। साथ ही साथ साउथ अमेरिका में लोकेटेड है कोलंबिया और एंडीज माउंटेन इसी, अ, कॉन्टिनेंट में पाई जाती है। 42, according to the recent data release by SIPRI the rank of India in terms of military expenditure in the world is, क्या है इंडिया की रैंक मिलिट्री एक्सपेंडिचर में? ये भी पहले डिस्कस हो चुका है। इंडिया की रैंक है थर्ड। फर्स्ट कौन है? यूएस, सेकंड कौन है? चाइना, थर्ड कौन है? इंडिया। अब सिपरी क्या है? तो stock, uh, Stockholm International Peace Research Institute, Sweden based institute है ये, और ये कंट्री को उनके मिलिट्री एक्सपेंडिचर के बेसिस पे रैंक करती है। Question number 43, which country is set to start higher level of uranium enrichment in Natanz nuclear plant? तो ये कंट्री कौन सी है आपकी? ईरान है। अगर पूछा जाएगा नतांज न्यूक्लियर प्लांट कहाँ लोकेटेड है? ईरान में लोकेटेड है। Question number 44, which of the following country is not included in the supply chain resilience initiative in the, uh, context of international trade? Supply chain resilience initiative किस चीज़ से रिलेटेड है? इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड है। इसके मेंबर कौन-कौन से हैं? इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, और अमेरिका को इससे दूर रखा गया है। क्वाड कंट्रीज में ये चारों इंक्लूडेड होते हैं, पता है ना आपको, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। लेकिन इस जो एस सी आर आई है उससे अमेरिका को बाहर रखा गया है।
45, अब ये सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं। वर्ल्ड हेल्थ डे कब सेलिब्रेट होता है? 7 अप्रैल को सेलिब्रेट होता है। और वर्ल्ड हेल्थ डे की थीम क्या थी? Building a fairer healthier world, इसकी थीम थी A. When is national immunisation day observed? तो कब ऑब्जर्व होता है ये? सिक्सटीन्थ मार्च को। Question number 47, where is Bindu Sagar cleaning project launched in January 2021? इस क्वेश्चन को तो मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, हर पॉइंट ऑफ व्यू से। बिंदु सागर क्लीनिंग प्रोजेक्ट, अब बिंदु सागर क्या है? तो बिंदु सागर एक लेक है उड़ीसा में, ठीक है, तो ये क-, किस स्टेट से रिलेटेड है? उड़ीसा से रिलेटेड है, ठीक है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बिंदु सागर लेक है, इसको holiest lake of the country बोला जाता है, पिल-, पिलग्रिमेज, अ, पिलग्रिमेज सेंटर भी है ये। साथ ही साथ ये सेवेंथ सेंचुरी का लेक है। और ये कहाँ लोकेटेड है? तो लिंगराज टेम्पल के बारे में आपने सुना होगा। अगर कोई पूछेगा, अगर एग्जाम में पूछा जाएगा कि लिंगराज टेम्पल कहाँ लोकेटेड है, तो आपको पता चल गया यहाँ से उड़ीसा में लोकेटेड है। लिंगराज टेम्पल के बगल में कौन सी नदी बह-, कौन सी लेक है? तो बिंदु सागर लेक है, ठीक है। और ये इनिशिएटिव है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन और गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा का। उड़ीसा में और कौन-कौन सी लेक है? तो सबसे बड़ी brackish lagoon of the world is Chilika lake, वो है। अंशुपा लेक है, कांजिया लेक है, तामपोर लेक है, ठीक है, और एक हो गई Bindu Sagar lake. Question number 48, who is author of the book how to avoid a climate disaster? तो इसके ऑथर कौन है? तो हैं इसके Bill Gates. Last question, question number 49, budget 2021-22 is based on how many pillars? तो ये बेस्ड है 6 पिलर्स पे। अब ये 6 पिलर कौन है, फटाफट आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए ताकि आपका रिवीजन हो जाए। By which year 100% broad gauge electrification is projected? तो ये प्रोजेक्ट किया गया है दिसंबर 2023 तक। तो यहीं पे ये, अ, सेशन ओवर होता है। नेक्स्ट सेट में कोशिश करूंगी कि अपलोड कर दूं। पीडीएफ भी हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, तो प्लीज़ वीडियो देखिए, ज़रूर शेयर करिए। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए। और thank you for watching the MCQ Factory.